तू मेरी अधूरी प्यास प्यास तू आ गई मन को रास रास अब तो तू आ जाग बाद मंद्र जी नमस्कार आईये आईये मंद्र जी का जनम दिन है अच्छा इसलिए तो इतनी दूर से मा का अशिरवाद लेने आए साब जी आपके जनम दिन पर माता रानी ने आपको नट्राज की रूप में दर्शन दिया है पिनायक तू विगनेश्वर तू सकल देवों के आदी देव हो तूम विनायक तू विगनेश्वर तू करुणामय हो गुरुवे शर्णम सब के दिलों में तुम ही तुम हो उमापती के तुम कुमार हो पहली पूजा के हकदार तुम हो गणपती गणपती बन कर धरती की रक्षा करना तुम ही सब कुछ शिविके नंदन में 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 परसाथ लिए आप कहां जा रहे हैं यह जाकर ले आओ आईए सफ़ाइए का रहे है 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 कि देट पुम हो आईए है। हुआ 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 हुआ! चल्ड़ी चल्ड़ी चल्ड़। चल्ड़। सफेज सुमो लाल शिकर फो रजिस्टिशन बोर्ड। तो भून के रख तूंगा। अश्टा फिटिक्स नहीं है। ओवार ओवार। अश्टा फिट्रव। ये बाद अगर जनता को पता चली तो थोड़ी देर में पूरी इंडिया हिलके रह जाएगी। इंडिया के तेरे भाप की जागीर है जो ऐसे कामों से हिलके रह जाएगी। अपने नायक को पता चला तो तेरा बहुत बुरा हाल होगा। तेरे नायक नहीं तुम्हें उठाने की सुपारी अपने भाई को दिये, इसलिए तुम्हें उठाया है। एक जरूरी कंसाइन्मेंट पास करना है। लेकिन तुम साइन करने की बज़ए बखवास किये जा रहे हो। इसलिए कुछ दिन के लिए यहां रखने के लिए का है साप मुझे गलत मत समझना मुझसे जो कहा जाता मैं वह ही करता हूँ चाहो तो तुम्हारे नायक को भी उठाने की सुपारी दे दो उठा लाओंगा तुम्हें दो गंटे में उठाया था फिर नायक को चार गंटे में उठालाँगा एक जरूरी बात करने है शार्क मचलियों की जगर पे बोट पार्क किये बचने के लिए पानी में जंबना गाई तो सीरे शार्क के मुझ में जाएगा क्या है ये कोई रियल इस्टेट पार्टी के खातिर हम यहां बैठे है कोई और रियल इस्टेट पार्टी नहीं है भाई सहर का भाई है दूसरों के जगर बेचना, राजनीती वालों को गुंडे सप्लाई करना मांडवली से लेकर मर्डर तक सारे मुंबई इनका ही चलेता भाई धर्मात्मा, बद्रीनाथ, लोगनाथ, जगनाथ कहकर चार नाथ है पाँच हजार दिये तो आसल्ट करते हैं पचास हजार दिये तो सपोर्ट रोकने के लिए इनके पास आदमी है भाई आसल्ट यानि हाथ पैर निकाल देना, स्वोट यानि मर्डर कर देना नमस्ते जी नमस्ते बद्री क्या लफड़ा है? मलाड इस्ट में एक जगे का लफड़ा है भाई मलाड इस्ट में? वहाँ वैल्यू कम है ना किसी और की जगे पर तुम लोग कैसे रह सकते हो बताओ मुझे आखिर जो खेती करेगा उसी की तो जमीन होती है सरकार रास्ते की लड़की पतनी होती है क्या? एक लड़की से रिस्टा बनाने के लिए फूल दे कर सगाई करकर मंडब डालकर फिर शादी की रसम पूरी होती है उसी तर एडवांस दे कर एग्रिमेंट बनता है बहुत सारे काम होते हैं जैसे सर, वे, पावर, रजिस्ट्रेशन करके ठपा मारके बहुत से काम होते हैं गवर्मेंट रूल तुम्हारे कितने बच्चे हैं? पांच है साहब जानवरों की तरह हर साल एक बच्चा पैदा किये जा रहे हो इंक ना लगे, इसलिए उंगली पर तेल लगा कर जाते हो नकली वोट डालने वाले चोर कहीं के तुम कानून के बारे में मुझे समझा रहे हो भाईया, एकड़ पे पांच हजार हो तो वो दिने के लिए पार्टी रेडी है दस हजार देने के लिए कहना एक एकड़ पे दो हजार दूँगा चुब चाब लेकर कागजाद पे हस्ताक्षर करके मुझ बंद करके तुम लोग यहां से चले जाओ सुनो बद्रिनाद भाईया, रजिस्ट्रेशन मलाड में करेंगे तो सारे लोग मिलकर लफड़ा कर सकते हैं कि अधिने लिए यहीं पर करवा लो ठपा लगाने के समय लोगनात को अपने साथ में रखना को के मैं देख लूंगा बाई वासकर इन लोगों को ले जाकर खाना खिला कर माहिम के गटर में डाले हाई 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 कॉलेज आ रहे हो क्या जी हाँ कॉनसे कॉलेज में जो कॉलेज खुला मिलेगा उसी में घोष जाओंगा समभल के बाबू हर देन एकी कॉलेज में जाना नहीं तो फज़ जाओगे भाई नमस्ते भाई हाई आजा बैट चलता हूं मैं अब क्या हूँ यह लो ठीक है अपने पास रखो चलता हूं क्या भाई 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 करकर यह जादे कर रहा है भाई भाई का मतलब मैंने समझा नहीं काम का है लड़का मेरे काम का है कि दूंडो तो जरा कहा है वो प्यास है जोर से लगी अभी देखो तो जरा यहीं कहीं नशे की मटकी छूपी होगी अब तो उसे भी यह भी ना हमें रहा जाए ना तेको तो हमें मिली ही गई एक दोल बजा मस्ति यारो कर लो डांस यारो कर लो खुल के मजा सब कर लो यहाँ एक दोली मारो दुनिया को दुनिया से कले ना तर के कभी ना तुम जीना स्यादा ना सोचो रे कल के बारे में होना है जोगो होके रहेगा हम है वो ना जबा डर ना किसी से जो जूमेगाए करे डांस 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 जो भी चाहो खालो पिलो चाहे जैसे यारो जी लो तांस मेरे साथ करो तांस ये भिंदास करो एश यारो कर लो मोज यारो कर लो लोज ऐसा मोका मिलता कहाँ मस्ती यारो कर लो डांस यारो कर लो खुल के मजा सब कर लो यहाँ हुआ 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 है ए मांगे से हक जब ना मिले बढ़के आगे तुम चीन लो प्यार से जब ना माने कोई ताकर से फिर तुम काम लो जो भी बोलो यारो अपनी जुबा से करके उसे तुम दिख लाओ चोश है कितना सीन में तुम्हारे हस्ती है क्या तुम बत लाओ तरा ना किसी से मैं जुका ना कभी भी मैं बन गया मैं यारो डाउन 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 जो भी चाहो खालो पिलो चाहे जैसे यारों जिलो डांस मेरे साथ करो और डांस ये बिंदास करो कि बड़ मैं 256 बजलियूद अजरे बनारों कि बड़े लेक्त है फ्लाब laugh जिलोक कि बड़े फ्लाबदे पांस साथ मonneें बड़े दूम ज्डरों कि वाणा सुम्हां में माने ना जब प्यार से कोई बाजू से अपने काम लो लड़नी हो जब जब जंग कोई हिम्मत से यारों काम लो जब तक है जीना बेधरक जीना जीवन के युद को है जीतना हमसे है समाना हम नहीं समाने से मुश्किल हमें है अब रोकना दर गया जो समझो मर गया वो जानो मानो कभी ना तुम हार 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 जो भी चाहो खालो पीलो जब चाहे जैसे यारों जीलो जब तांस मेरे साथ करो पर तांस ये विंदास करो अशिया रो कर लो मौझया रो कर लो रोज ऐसा मौका मिलता कहां मस्त या रो कर लो डांस या रो कर लो खुलके मजा सब कर लो यहां यह क्यों आरो इसे क्या हुआ ये हर दिल लड़कों के साथ घूमती रहती है ऐसी लड़कियों की वज़े से ही कॉलेज का नाम खराब हो रहा है पचास साल के बुड़े के साथ गाड़ी में जा रही थी उसके साथ मज़े कर रही थी तू अपने आपको क्या बहुत बड़ी हूर पर ही समझती है तो लगाएंगे तब पदा चलेगा तुझे को लेज कल बनके रहना कॉल गल मत बनना फिर कभी किसी की संद घुमेगी ना तो चपल से मारूंगी याद रखना को ना आव पर आव कि तो आव कोरा कोरा अंतिरा संदन जैसा रंक दिरा चोरी से दिल ले लिया मेलिया कोरा कोरा अंतिरा सत्मल जैसा रख तिरा चोरी से दुले लिया पेलिया कौन हो तूँ सुमो साइखल पर आते हो और सुमो कहते हो पागल नहीं के मैंने अपना नाम आपको सुमो बताया लाए नेम इस बहुत तो याड़ी चलाओंगे तो चलाओंगा तो चलाओंगा तो यह पुराले लगती है आल इंडिया पर मिट भाई भाई वहां लेंगा दुपटा पहने एक लागी तुम्हें देख रही है भाई क्या लोगी धीमे धीमे जान मेरी कुमारी ये हाले दिल तुभी तो जाने रहे तेरे बिल जीए तो क्या जीए जैसे अंगुठी मौती बिल मुझे देख क्या ऐसे गा क्युव रहा है मैं तुमसे प्यार कर रहा हूं चानू प्यार मैं तुमसे क्यों प्यार कर Abhiयार नई करती मगाना सुनकर होगा यह भी देख के तट्वा डेड़ंगो आपे जाते कुमारी क्या लोगी धीमेदीमे जान, मेरी कुमारी प्रवाप्र एक कौन है रहे तू मैं सुमो हूँ सुमो नाम है तो सफारी से खुटकराते हो जाकर ट्रक से टकराओ ना ट्रक से उससे जाने तो भाई हमारे लाइक वाली फीगर उधर आ रही है वहां देखो मालावनी की गंगु भाई अरे अपनी गंगु भाई बजा चोरी है या तू है कटारी चीर गई दिलबन के आरी रूप की घगरी जलके प्यारी तो अखियां कज़डारी नमस्ते भाई आँ ठीक है नमस्ते भाई आँ नमस्ते नमस्ते घजनी मैं बदरी बात कर रहा हूं हाँ बोले भाई सुनो काच पालव में आज शाम को पार्टी की मिटिंग होने वाली है मेरे खयाल से 500 लोगों की जरूरत पड़े हैं ठीक है भाई हमें क्या करना पड़ेगा अरे कुछ नहीं रहे इंदा बात कहने के लिए अहां तो मैं क्राउड ले आऊंगा ठीक है इतना ही नहीं लेडि अजनी शाम को काच पाले में मेटिंग रखी गई है वहां लफड़ा करने के लिए पचास हाद मी मांगे है पांस ओपे बाद तो यह पांस यार अडवांस लिया हूं टैक रेडी है पत्खर नहीं तो फूल मारेंगे क्या शासरी भाई का फोना आया था वहां जाओ अंदर मत आना क्यों तुम्हें एक बार मेरे घर में कदम रखोगे तो सौ बार जाके सबसे कहोगे कि मेरे साथ चक्कर है कहूंगा तो क्या गलत है क्यों आया यहां तुम्हें घजनी ने बुलाने के लिए कहा है तू मुझे इतना बता तुझे काला अंगूर क्यों क दृष और चना नहीं करो तो अंगूर निकला क्या अंगूर मेरे महिन में आया जाने कि एक महिना ने दो मौन in पuynने on लेकिन मैंने अपने दिमाग को इस्तमाल किया दोनों के नाम को मिला कर सौर्कट में सूमो रख दिया समझी ना अब आपके सामने जो महिला आपके सामने अने वाली है वो कोई और नहीं बल्कि हमारी ही बस्ती की महिला प्रमृ जावाजों की जावाज बहुत ही खुबसूरत सरोजा आपके सामने मंज पर दो शब कहने के लिए आ रही है आईए सबूजा जी हमारी बस्ती के लोगों के सामने अपने विचार रखिए जो और तों को मर्दों को सभी को मेरा नमस्कार कंधे पर रखेंगे तो कावल कमर में बानेंगे तो धोती अंदर बानेंगे तो लंगोड ये सब तो पुरानी बाती है तुम्हें कुछ समझ में आता है की नहीं ए रामलाल तुम समझते हो की नहीं तुम मंडल की अध्यक्ष नहीं हो तुम चक्की बीसने वाले हो ए तु ऐसे क्या देख रहा है अगर तुम में से कोई सच में मर्द है तो मेरे सामने आए अगर तुमने मा का दूद पिया है तो और सच में मर्द हो तो एक बार मेरे सामने आकर दिखाओ तब तुम्हारी हिम्मत की दाद दूंगी तुम अध्यक्ष हो तो तुम्हारी जिन्दगी की कीमत है हमाम लोगों की जिन्दगी की कोई कीमत नहीं है क्या अगर किसी ने भी मुझसे पंगा लिया ना तो मैं मार मार कर उसकी हाला खराब कर दूँगी यह MLA रामलाल बहुत ही कमीन आदनी है आदी रात को कौन-कौन से जगा जाता है मुझे सब पता है आपको पता है क्या कार्य करता रामलाल यादव तुम रोज फूल बोटल पीते हो मुझे पता नहीं है क्या अब दीदी को कोई चुपने करा सकता है तुम्हारी सारी किसी को भी नहीं छोड़ूगी अरे लुको अरे भाई अरे भाई आदेखो क्या चाहिए सेमकाड है क्या ओ आपको एक नया स्किम बताती हूं चीप एन बेस्ट एक कॉल करूंगा तो 99 पैसे दो कॉल करूंगा तो 198 एक हाथ लगाया तो तोनों हाथ लगाया तो ठीक नहीं होगा बाई चलो चलते हैं फिर कभी बताऊंगा काचल कॉलेग जाकर पढ़ाई करने का छोड़कर तुम क्यों यहां पार्ट टाइम जब कर रही हो तुझे क्या यार तु तो कुछ भी कह सकती है मेरे डाट मुझे ताओ के घर एक गेस्ट की तरह छोड़के पूना चले गए गेस्ट की तरह उसे तो पेंगेस्ट कहते हैं मतलब प्रिपर कार की तरह हुआ है यह पता लड़किया पार्टी को पसंद आई की नहीं ज्यादा पसंद आई है एक हफ्ते से बोट में ही है ना इस उम्र में भी बुट्धा बहुत जवान है सब वीडियो निकाला उसका जल्दी से अख़वार में डाल दो मुंबई से आ एक लड़की मान गई है दूसरी मना कर रही है मेरी बात सुनों वह मान गई है उसे काम पे लगाते ना ओन है तो पर दिया है कर देना मना करने वाली लड़की को क्यों तुम जाना नहीं चाहती का पसंद नहीं है का बात है छोड़ दूँगा तो सब को बता दोगी ना नमस्ते गजनी उसके पास क्यों जाना है भाई जरूरी काम है गजनी सिर्फ अकेला मैं नहीं काली अबाबू साकीना का शंकर पठानवाडी का खान सभी मिलकर जा रहे है प्यारी के पिछे अलफांसो वरोन गड़ील मुनना और वीसको वारे भाई प्यारी नेरा रास्ता ठीक नहीं है रास्ता के बीच तो तुम आ रहे हो तुम गाजे का विजनेस कर लो इसमंगलिंग अलसर मडर तुमें जो पसंद है वो कर लो इन बिजनेस में मैं तुम्हारे रास्ते में कभी नहीं आउंगा लेकिन लड़कियों का धंदा क्यों कर रहे हो ये बात पब्लिक को पता चली तो लफ़ड़ा होगा ब्यारी वो अलग है ये अलग है मैं अपने अन्वो से बता रहा हूं लड़कियों की बाच अपने विजनेस में काम नहीं आएगी आप मुझ बंद रखी है क्या आप भाई को डरा रहे हो इन्हें केतना अन्ववा पता है तुम्हें जर्मात्मा वो तुम समझ लेना हमको जरूरत नहीं है कौन अभी तू कहां से आए तू जानता है तू कितसे बात कर रहे है तू समझता है भी देखके हम डर जाएंगे बहुत में रहा है तूसा खतम करेगा हम खतम करेंगा तुमको कुछता नाम गजनी दर्मात्मा कराइटेंड करेंगा हां सुन गया करेगा तो वो मूत होता है और कुछता करेगा तो डिये लेकर आघा हूं ले आओ ऑए मांजा गज़े पकरते हो देखो आलात रिचा लग रहा है भाए घोड़ा ठाली है बैजना गजनी बिहारी के आत्पियार हैं देखो गजनी बिहारी भाई ने तुम्हें बुला किसली है तुम बड़े जाबाज हो ना हमारे ग्रूप में शामिल करने के लिए गड़कियों का मैटर पसंद नहीं है तो धेरा फेरी तो कर सकते हो ना गजनी महराश्च में एक किलो पावडर एक लाग रुपे में विगता है वही पावडर बंगलादेश को सप्लाई किया तो एक करोड रुपे मिलेगा धर्मात्मा तुमसे बहुत बड़े बड़े काम करवा के चिल्ला तुम्हें देता है पुरा पुरा फाइदा वह उठा ल लगान, मारदा काम किलो चे पुरा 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 टो हुँ रख धुट रख देंग, हुँ चाहा हुँ हुँई रख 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 हुँई हुँई हुई हुँई हुँई ... हुआ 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 हुआ! लोग चाकू बंदूग शिशे की बोतल खतरनाक हत्यार तूफान इबम मारने के लिए इस्तेमाल करते हैं लेकिन मैं महमूली चीजों से माच डालता हूँ अगर सरा भी हिला तो खून बाहर आ जाएगा और साथ में जान भी सिंदा रहना है तो अपने बाप बिहारी से कह दे और जो तिक आइए गाहों से आई हुए गाहों की गोड़ी बात्रूम जान रही है सुमों चल्रों अरे उस तरह गूमके नाने से अच्छा इस तरह गूमके ना आउना तो औरे यार इसका बै कि इतना सुपर है तो और तो क्यों सुमों तुम अचनक चुबंगी ऊगा बात करो हूं न और यू v Пока आं में बच़ा अ mother इसके तो पहरे पर बाल है तो यार स्ट्रॉंग बोडी वाली है इसके मुझे भी है यह तो सिनेमा का फाइट मास्टर है क्या है कोच नहीं क्या कुछ नहीं कोच बहुत है तो इसे चुप चुप के देख रहे थे और इतने दिन से तो यहां मोड़ते नहा रहे थी तो तुम कितनी बुरी नजर से देख रहे होगा अरे खुलजा खुलजा यह खुलता क्यों नहीं है क्या बात है इसके नल में पानी आ रहा है मेरे नल में क्यों नहीं आ रहा समझ में नहीं आ रहा अरे क्या बात है इसमें भी पानी नहीं आ रहा एए अंदर एक पागा नल को घुमाते जा रहा था बिल्कुल लूस फैलो की तरह पानी के से आएगा उसे पता ही नहीं चल रहा था अच्छा मेरा मजा कोड़ा रहे हैं इसकमिंग इसकमिंग अगया अगया अब मैं गुमा रहा था तो आधने के लिए इसलिए पूछ रहा हूं मेरे जैसे अक टपोरी खतरना गुंडा प्लेट फाम पे सोने वाला तरस बजे खाना खाके घर जा रहा है और तुम अभी चेकन क आदर देखकर यहां आराम से बैठी हो जब तक बनेगा और तुम खाकर घर जागी तब तक तो रात के दिगट दो बच जाएंगे तुम लोग आधी रात के गुमोगे अधेश तरकी कैसे करेगा देखो सुनो तुरा बाप कहां काम करता है पूना में पूना में पूना जरूर तेरा बाप रिश्वत लेता होगा सुनो देश को तुम लोग बरबाद कर रहे हो और कहते हो कि गुंडो और बदमाशों ने देश को बरबाद करती है और यह सब क्या है जीन्स पैंट और टीशेट के बीच में गैप रखके पूरी दुनिया को दिखाते हो तुम ल क्या यार पूरी इजट ही निकाल दी इजट तो निकाली लेकिन सच बोलके गया जास्तरी पूरा पैसा आ गया ना बहुत शुक्रिया भाई ऐसे ही काम देते रहे है अटैक के लिए भी आउंगा सुना तुमने बाबा अटैक के लिए तैयार है घर में दो जमान लड़किय है पैसे मिलेंगे तभी तो उनकी शादी होगी ना जास्तरी तेरी पतनी गाउं क्यों चली गई मेरा पीना रोना देकर संबले बिना चली गई जो भी काम के काबिल नहीं होते हैं उनमें से मैं एक हूं स्कूल के जमाने में ही शराब पीकर सिग्रेट पीकर बड़ों से मार खाकर आखिर में पतनी भी जगड़ा करके कहां चली गई है अब मुझे उसे हर मैंने खच्च बेचना मता है हलो बोलिए भाई गजनी एक फोन आया जरा देख लेना तुम हां मैं देख लूँगा भाई कौन चाहिए जाकर कैदो मैं आया हूँ नाम पूचे ने तो क्या बताओं कजनी शॉटकाट कजनी जाकर बता देना बताईए मेरी बेटी मेडिकल कॉलिज में पढ़ती है डेटिंग में अंजाने में किसी लड़के के साथ बाईक पर चली गई और रास्ते में ही बाईक का एक्सिलिजेंट हो गया एक बुड़ी होरत बाईक से टकरा गई और स्पोट पर ही मर गई पुलिस टेशन में उस लड़के ने मेरी बेटी का नाम ले लिया है यह बात अगर लोगों को पता चली तो हमारे घर की ज़त चली जाएगी अज़े चल रहे उतर माई बुला रहा है क्या समयता है खुद को हैं जिससे प्यार किया उसी को धोका दिया कैसा मर्द तू वो लड़के खुद करेगा वो लगा तू बात करेगा कि मैं तेरे हास पर थोड़के रेलवे ट्रैक पे डाल दूगा कैसे बाप दो कैसी माँ चारवरों की तरह बच्चे पैदा करके छोड़ दिया इतना भी नहीं जानते कि तुभारे बच्चे क्या कर रहे है लड़की का मैटा रहे इसकील अभी तक चुपू नहीं तो तोड़कर रख देता हॉस्पिटल पहुँचा देता सबको सुनो सर आपकी बेटी से अलग से कुछ बात करने है घवराये मत देखो सोशल होने के नाम पर ये घूमना फिरना बंद करो माबाप का नाम खराब करोगी क्या देख रही हो इनका दिल कितना दुखी है इनकी ममता को पहचानो इस दुनिया में अगर तुम्हें कोई धोका नहीं देखा तो वो हैं सिर्फ माबाप उन पर भरोसा करो किसी और भरोसा मत करो समझ गई ना अगर तुम समंदर के किनारे किसी लड़की के साथ गाना गाओगे तो सिनेमा के किसी हीरो से कम नहीं लगाओगे ए मामो यह डेटिंग क्या होती है रहे समंदर में मिलकर नहाकर एक रूम में ड्रेस चेंज करके कुछ भी तरहे बिना लॉट आए उसको डेटिंग कैसी क्या तू पहले डेटिंग पे गया है बताना ऐसा कुछ नहीं है डेटिंग नहीं करेगा तो जिंदिगी में क्या करेगा रहे सच में पताना पड़ेगा क्या बता भी दे अब मेरी उमर 26 साल के मैं मंतली 13000 रुपे कमारा हूं महीने में 11000 पंगार पाने वाली एक बैंक में का सब्सक्राइब करें यह क्या कर रहे हैं वह बाबा ने 2000 रुपे मांगे थे इसलिए कंगन दे रहे थी क्यों मांगते तो मैं नी देता पैसा नहीं है भाई कितनी बार तुमसे मांगू बस करो बाबा ए शास्तरी से बोलके बाबा को पैसे दिलवाए ठीक है अरे जा रहा है मोटू तुझे दूसरा काम नहीं है क्या जाना है तो चले या मेने जा रहा है सुनिए मुझे गजनी से मिला है कौन एक दो तीन चार पांच्छे वो गजनी क्या हाँ ऐसे मजा किया वही घर है अरे अपने मर्जी होटल ऑजनर की तो तुमसे मिलने आई हू हाँ एक छोटी सी प्रॉब्लम है क्या प्रॉब्लम है सा मेरी बात सुनो इंसाफ से बेचेंगे तो दो तिन कार्ट से जादा नहीं पिक सकते वही वियाएपी नंबर है करके बेचेंगे तो तुरण खरेज लेंगे वैसे नंबर के लिए 10,000 पे करते है ना वो बताएंगे निकाल दिया है अब केस मेरे उपर है आप मेरी कुछ मदद कीजिए ना ए गजनी क्यों कुछ खास बात कर रहे हो क्या तुमें क्या बास को कन्या राशी मिलने वाली है चुप रहो है हम मामूली गुंडे नहीं है लेट से काटते हैं ब्लेट से मारते हैं एसिट लेकर पुलिस मुझे ढूंड रही है प्लीज मेरे लिए कुछ कीजिए ना ए क्या किया तुम लोगोने आइसा ही डरा दिया गजनी उसकी बेंट बजा के होस्पिटल पहुंचा दो तब समझेगा साला तुम बज़े गुंडों से बिटवाती हो नमस्ते कैसे हैं साब अरे वा पाटल साब गजनी यही है वह नंबर वाला क्यों क्या लाफ़ा देरा नंबर का प्रोब्लम है मेरी जान भी जाए तो केस वापस नहीं लूगा क्यों क्यूंकि सेम नंबर में मेरा सेंटिमेंट है म मेरा घर का नंबर एन रोड नंबर भी एक है न है मुझे एक ही बाप है एक ही मा है क्या और बताओ क्या और बताओ क्या मैं त..ुझे दिखाई दी रहा हूं क्या उन पर भाशाओ भाशा दिये जा रहे हो ए फोनवाज लड़की यह जिद्धी पार्टी है शराफास से पैसे वापस कर दो अरे रे मेरे पास पैसे कहा है मैं तो खुदी कड़की मैं हूँ ए ए चिजी चिंदा मत करो ए इसको पैसे दे दे ये काड़ वाले को दे देगी सुनो आज के बाद इस लड़की से तुमाना कोई संबन नहीं केस वापस लेने के लिए साइन करो ए साइन कर दी साइन कर दिया ना ए ये 00001 नमबर को शेयर की सभी आटो और टैक्सियों पर इमर्जेंसी सर्विस नमबर के रूप में लिखवा दो इस मोटे को नमबर मत देना बोर लग रहा है उस नॉट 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 पर फोन लगा हलो हलो आपके पास पॉलिस फोर्स है क्या एक छोटा सा प्राब्लम है आकर चले जाए रॉंग नमबर फायर सर्विस है क्या पेट में से धुआ उठ रहा है पुझा कर चले जाना नहीं है यार हाँ तो एम्बुलेंस सर्विस है क्या तो में अटैक आया है आऊ पिकप नेजाओ नहीं है भाई तुम अकेले तो आँ मोटे स्हाले कौर है तुम अरे मैं तो एक का पर इचित हूं मोटे कलाकला कलाकला कलाका हम कहाँ बेठेंगे हम बेठेंगे चलू एह निया गजनी हम तुम और दो मैं बात करके आती हूं तुम यहां क्यों आई हो मेरे पास 0006 का एक VIP नंबर है तुम्हारा नाम गजनी है और काम भी अच्छा है दोनों मिले तो अच्छा होगा एक घुसा मारूँगा तो बात करना भूल जाओगी और लेडी मेरे पैसा वापस नहीं मिला है वो गिफ्ट मिला समझा था मैंने अगर तुमने जल्दी पैसा वापस नहीं किया न तो एक लगाऊंगा अगर पैसे न दे तो दस सिमकाट चीन लेना ओके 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 आपने जो म तुम्हारा घर नहीं क्या मैं में की पड़ाई कर रही हूं मेरे ममी यह अंकल के घर में पेंगेस रहते हूं हम तो अनाथ है तुम भी अनाथ हो गया बुझे डर लग रहा भाई तुम यू डर रहा चोटे मेरे रहते हुए तुझे कोई कुछ नहीं कर सकता गजदी देख गोईन गोईन का है राइट साट टेवल पर कॉंसरें की शट है गुलावी शट उसका नम गोविंद है क्या आप नाम क्यों ले रहे हैं एसा क्यों किट्नैप करेंगी क्या मैं अपने दोस्तों को बता किया शांत रहो तह रहा तुम गारी सट करो तुम सीधे जाकर लेफट कि अब दो हजार तीन सव अपने एरिया में पुलिस वाली गाड़ी रुखा के रिश्वत ले रहा है भाई लेने तू हमें का फरक परता है क्या बाद करते हो आप भी इस कैमरा में उस चीन को शूट करके कमिश्टर को दिया समझो आपने अपना नाम फेमस हो जाएगा भा इंडिया का क्या होगा यह हम लोग उसे चुटा घूस लेते हैं तो किसी काम का नहीं रहेगा अरे सबूत मिलने के बाद वो मेरे क्या कर सकते हैं बचाता हूं सुमों मेरे बास जाने दे मुझे जल दे नहीं है तो सव रुपए दे और जा रिकार्ड करो वेरी गुड क्यों मुझे वाले नतुलाल है तुमको ही यार मैं ट्राफिक इंस्टर हूं तो क्या तेरा नाम तो ही है ना एई देखो घूस लेने वाले इतने जोर से चिलाने नहीं करते हैं तो यही पक्री जाने करने के बाद खुसा करना ठीक नहीं होता तुमने किस किस से कितना घुस लिया इस वीटों में रिलीज करूंगा तुमने मेरा वीडियो मनाया यहां क्या बाद हुई ट्रक वाले से 20 रुपे लेते हो मोटर बाइक सब्सक्राइब कर सकते पास तो ओस पार पाईजे देखे पिर नहीं हो नहीं है सर मैं सही आ रहा हूं तो कहते हो कि इतने सवाल करते हो इतने सब्सक्राइब कैमरा आपने मंगाय था ना जी हां सर कैसे डालना भूल गए इसमें कुछ पर इकोड नहीं होगा कोई और बुलाता तो हम कभी नहीं आते नारायन राय की इज़त है इसलिए हम आ गए हैं बुलाने पे बलिया में उनका राज चलता है लेकिन इलेक्शन के टाइम पे हम जैसे बिजनेसमेन ही उने पैसा देते हैं अजेए तुम्हें उस कवे की कहानी पता है ना पता है कवे नो जो लड्डू चुराया था नहीं कवे ने लोमढ़ी को धोखा दिया हुआ था लड्डू को चुराने वाला कवे पेड़ के उपर बैटकर लोमणी को भड़काया था भड़काने के बाद लोमणी चुप रहेगी क्या प्रतिकार पूरा करने के लिए कुस्से में कव्वे को जान से मार ते जाओ अजयर आओ को धर्मात्मा ने मार दिया यह जा कर सबको बता देना मुझे कुछ नहीं पता मै कुछ नहीं जानता मैं जा रहा हूं है गजनी को बुलाकर जाने दो गर्दन पे छूरी रखकर इंसाप मांगने वालों में से है भासकर को बुलाकर देल करने को गाओ मैडम हमारे ऑफिस के लिए साथ कार्ड चाहिए है सेवन कार्ज ग्रॉप कार लीजिए आप आपस पे फ्री में बात कर सकते हैं । इसका रेंट भी कम है मैडम हमारे एमडी से बात करेंगे तो वो तुरंद ले लेंगे कहा है वो देखिए कार में मैं अभी आती हूं वाहीर अरे तेरी फ्रेंड बिहारी के आदमी के पाँ जा रही है बिहारी के आदमी चल चल चोड़ो मुझे चोड़ो मुझे काजल को बिहारी के आदमी उठाके ले गए काजनी चल चाहिए तुमको तेरे आदमी मेरी पहचान की लड़की को ले गए उसे कुछ नहीं होना चाहिए हम नायक नहीं हुँ रहे हल नायक हूँ यहाँ एक भी पर रखा तो जिंदा नहीं वचेगा उसे कुछ हुआ न भड़वे तो तेरी चान ले लूँगा ए बिहारी क्या हुआ तेरा आदमी गजनी मेरे अट्डे पहारा है उसे यहाँ आने को मत कहो उसको रोक दो अगर वह आया तो हम उसको खतम कर डालूँगा समझे भाई वो मुंबई से लड़कियों को ले जा रहा है देखकर में आखे बंद गल लूँ गजनी गजनी एक ल सब कुछ गैंगवार में बदल जाएगा उसकी बज़े से नाम खराब होगा नहीं भाईया उसे ज्यादा समझ में आ रहा है उसे मर नहीं होगा अरे बद्री मेरा नाम सुनते ही सारी मुंबई हिल जाती है रे आपने एक भी आदमीं को असल्ट किया तो लोग हमसे डरना भूल जाएंगे ब्यारी कशनी के आने के थोड़ी देर बाद मैं भी पहुँच जाऊंगा वहाँ कोई भी खून खराबा नहीं होना चाहिए आजाओ, आजाओ, दरमात्मा का फोन आया था, इसलिए कुछ नहीं कर रहा हूं नीचे उतरते ही, मिंटी में दफन कर दते हैं ब्यारी, पहले उसका छोड़ दो, छोड़ दो, छोड़ दा खेरा हूं एए, चोलो मुझे आजा, आजा, आके मान आदा तुम कोई दोसा काम नहीं है का जाब देखो ताब तुम हमरे पीछे पड़े आते हो पहले उस लड़की को इधर भेज़ दो वो गजनी की पहचान वाली है यह सरे हम किसी के साथ भी पूरे शहर में घूमती रहती है तो क्या इसके कहने पे छोड़ देंगे हम उस लड़की के लिए एक शब्द भी गलत बोला तो माटा लूगा भाई बोलो ने इसको पहचानवारी लड़की कहने के बाद भी क्यों इतना गुस्सा ठीक नहीं इसके अलावा कोई भी रिस्ता नहीं चलेगा किसी के कहने पे भी नहीं छोड़ूंगा रे उठा आरे लड़की को ए गजनी रुखो ये मेरी बीवी है राद बहुत हो गए यहां वाँ घुमना मत यही तेरा घर न जाओ ए ए चैन देती जाओ पांच तोले सोने की है दो जाओ क्यों गजनी इधना टेंशन क्यू रिया तुने अपनी पहचान की लड़की मुसीबत में होगी तो हम चुप बैठेंगे क्या बेचार यह अच्छी लड़की है दो-चार बार खाना भी खिलाया है इसलिए अब चल स्थे लड़की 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 लड़कीज लड़की है हाँ जाँ लड़का है कैसा ये क्या मैं करू बेगारा बेगाना इश्क से बेगाना कैसे मैं इस से प्यार करू लड़ यू बोले ना इशार को ये समझे ना बनता है ये तो हीरो इश्कु में पर है जीरो क्या है ये जो बारी जारे ना बलमा अडारी है ये पुद्धू बड़ा दिल पे है इस के तारा पड़ा है हटकंडे हटकंडे प्यार के हटकंडे मुझे ना आजमा ना ये हटकंडे बाहो के बाहो के गोडी इन बाहो के जालो ना ऐसे मुझे पे फन दे हां इनल ना ऋरे बाहो के जो एanking पर जिए स हरत Yogis कॉंकम फ्द्दी बुआL क कया सका धड़ा क कंडे तीर उख मुझे जीर बाहो के ऊरफे कото मुझे बाहो के तिल के मुझे दे हरो जाने ना अदर ये मेरी आने से पास ये खबराए लूटे ना त्यार के मस्ती अगरे है ये तो भाव खाए रोको रोको ना मुझे को रोको ए सोचो सोचो क्या होगा सोचो मस्ती का है ये समा मैं हसी तू है चवा दे दो चुमा चुमा दे दो ना बल्मा अनारी है ये बुद्धू बड़ा दिल पे है इस सुके ताला पड़ा पड़ पा नहीं और तू मुझे को उसने करस तू चकल जरा अब जा नहीं दूर तू मुझे से पाहों में तू भर ले दरा जाओ ना जाओ ना पीछा मेरा चोड़ो ना जोड़ो ना रिष्टा मुझे से जोड़ो ना देखे तो दिल देखो करके तो प्यार देखो आती है जवानी बसक बार लड़की ना डान है ये समझे नहीं दूबी है इश्क में ये माने नहीं हे अंजण अंजणा प्यार जई अंजणा लड़का है कैसा ये क्या मैं करूँ दूब पर आपूँ दूआ है कैसे हो कर दो है अंजणा और अब क्या होगा यह तो बहुत है तो त्युमर्यार कारे आइरे यह मजाल करें तुमको उसने इतना मारा फिर भी तुम चुप खाले हो उसने मुझे मारा नहीं है यह तो ट्रेटमेंट है तुम चाहर मुझे कर सबसे मार खा रहे हो क्या यार फालतू की बात कर रहे हो अब समझ लो कि तुम्हारा किसी ने गर्दन पकड़ लिया तुम सीधे जाका किसी सीरफीरे से पंगा लेलो गर्दन को मार मार कर भजिया बनातेंगा तुम्हारे पेट में दर्द आया है समझो तुम्हारे पेट में दर्द आया हो तो काले लोगों से पैर पे मार खाना पैर कदर कम हो जाएगा सपोल पूना गए समझो वहां उनसे लफड़ा करोगे तो वो लोग माना शुरू किया तो मसाज जैसा लगेगा लेकिन उत्तर प्रदेश मत जाना भाई वहां गय तो बम निकाला मुह में डाल देते हैं लेकिन इस विश्य में मुंबई को लोग बड़े लखी है या कितना ये के कॉलेज में छोटे को उच प्राब्लम है जा कर देखो जल्दी ए गोपी रगो चलो जल्दी आओ कॉलेज में लफड़ा हो गया है भाई ना भी फोन किया था ए सुरेश चल्दी चलो चलो आटो हमारे पीछे आओ एक अथा नहीं होने देंगे जो भी होगा हम देख लेंगे एक को नहीं छोड़ेगे सप्जै हमारेंगे करो नहीं कलेगे मेरे समाथ forcément जग्गू चल्दी से इंसे माफी मांग लो बाद में मैं संभालोंगा है भाईया ने बचाने के लिए भेज़ा है या माफी मंगवाने के लिए जग्गू ये सीरियस मेटर अभी इनसे माफी मांग लो बाद में मैं संभालोंगा कान नहीं तो पारी पड़ेगा नहीं माँग अगे लिए चलो इसको अंदर सुनिये आप लोगों में से कोई चार लोग पुलिस्टेशन चलिए आईए चलो जल्दी चलो क्या यार ये तो हमें बोटू बना कर उसे लेकर सेले गए उसे तो खत्म कर देना चाहिए छोटे को बजा कर लेकर आ कहा तो फीट के लाता है कमिंग लाग कहीं का उसे आने दो बात करते हैं जगू अंदर जाओ हमारे पास काम करने वाला कुत्ता हमें ही काटने दोड़ता है उसे चोड़ रहेंगे क्या भाई भाई बुरा मत मानना मैंने जग्गू पर हाथ उठाया दूसरा कोई रास्ता ही नहीं था भाई स्टूडेंट होता तो मैनेज कर लेता पर टीचर का मामला था बढ़ सक्ता था फुलस उसे अरेस्ट करके ले जाती तो पंदर दिन तक बाहर नहीं आ पाता उसे स्वारी बोलने के लिए का लेकिन उसने माना ही नहीं जग्गू को बचाने के लिए उस पर हाथ उठाना पड़ा भाई तुमने बिल्कुल सही किया घजडी ए बदरी अपने वकील से कहके एक बेल तयार करवालो मैं पकड़ूँगा तभी तो बेल की जरुवत पड़ेगी ना अई जीजा आप का बाए देदी वे यह है क्या कहा है किचन में क्या देदी देदी जाने दे रहे हो काम वाले को घर के अंदर आने देंगे तभी घर साफ होगा मेरे सत्रा साल की सर्व इसमें मेरे पीछे भी मुझे कोई जी जाने बुलाता है ये मेरे सामने बुला रहा है ये मेरी आंटी का लड़का है या इसने मेरी बहन से शादी की है मेरी बहन को वो देदी कहकर पुकारता है तो भाई ने गारी धोने के लिए रखा तुमने दो कहा था कि पेट की भूग आँखों में देखती और खाना खिलाया था हाँ उस दिन तुम भोला बनकर अच्छे बची की तरह आया थे लेकिन आज ठीक है डाटो तुम नहीं डाटो की तो कौन डाटे का दीदी है नहीं मुझे आपसे प्यार हो गया है यह लाव वाव है न यह सब बेकार की बाते फिल्मों में अच्छी लगती है प्यार करने के बाद दुख मिलता है मेरी वाद सुनो प्यार में कोई पागल हो जाए तो भी हम उसकी परवाह नहीं करते हो आराम से सोते हैं एक ही रूम में मानी पीना और चांदी की थाली में खाना खाना या अपने मन पसंद साथी के साथ मिट्टी की प्लेट में खाना खाना और चोट इसी चादर में सोना उसी में जन्नत की खुशी मिल जाते हैं ज्यादा एमोशनल होने की दरूवत नहीं है मंगल सुत्र फेरों के समय पहना आ है तुम पूरे हो यह कैसे हैस तुम तो मुझे बहुत बड़े पागल लगते हो सच में तुम्हें हिम मत इसुलुत हो और तुम्हेरे पागलปन का तो बोल दो मैं डॉक्टर से वर्जिन डेस्क रा लूँगी और सेटिफिकर लाके मैं तुम्हें दिखा दूँगा मैं चाहो तो जील्स छोड़ गया कभी भी सारी पहन सकती हूं किचन में जा सकती हूं और वक्त आया तो मैं खाना भी बना सकती हूं क्या तुम अपने आपक तुम वहां से ले गए ये कोई मामूली बात है क्या उसी में ही अभीमान दोस्ती सच्चाई हिमत सब को शामिल है जब तुमने मुझे गाड़ी में बिटाय था तो जिन्द के इबर तुम्हारे साथ रहूंगी ये सोचकर बैठी थी लेकिन जब तुमने घर के सामने गाड नमस्ति थर्मात्मा जी शहर में दंगा फजाद होना चाहिए पत्राव होना चाहिए शाप बंद होनी चाहिए बस चलनी चाहिए इन सबसे जरूरी है पहाँच लोगों की आग में आउती ऐसे मरने वाले परिवार के लिए जितना पैसा चाहिए हम देंगे ये सब कुछ देखका डर से सीम जल्दी बसको जलाना होगा चर्च गेट से लेकर बोरी वली तक सलको पर पत्थरों से वार करना होगा उसके लिए आदमी तयार कर दूंगा जरूरी बात पार्टी आफिस के सामने पांच लोगों को आत्मदाह करना पड़े हैं जितना भी पैसा लेंगे वो हम दे देंगे आत्मद जरूरी नाटक करना पूंगा når झाट के लिए उफंगा में वहीवतले बाले आत्मादाह का मतलब जल कर राख हो जाना समझते हो क्या है अैस्व मैं आत्मदाह का नाटक करने के लिए कह रहा हूँ तो ऐसा भोलिये ना भाई शरीर पे घास लेट डाल कर जलने के लिए नाटक करने के समय पोलिस आकर आरेस्ट करके ले जाएगी बस ये सब कुछ एक नाटक है ओके भाई, इंतिजाम हो जाएगा मैं सोचा सच में खरना पड़ेगा इसलिए थोड़ा पैसा ज्यादा लगेगा भाई क्योंकि पुलिस आरेस्ट करेगी दो दिन की रिमांड का रिस्क भी है न कोई बात नहीं घजनी हर एक को पंद्रा-पंद्रा हजार उपए दे देंगे तो ठीक है भाई चलता हूँ क्या भाई ऐसा क्यों क्या के नाटक करना है गल्ती किया गजनी को आत्मा दाख के लिए आदमी मांगना गलत है इसके लावा दूसरे सेरेंज करना मुश्किल है ए भासकर भाई तुम आत्मा दाख के लिए आदमी ला सकते हो क्या शाम तक बोलेंगे तुम मुश्किल है भाई देखा ना इसलिए मैंने प्लैन बदल दिया वो कैसे ए भासकर भाई उन लोगों के घासलेट कैन में पैटरॉल मिला दो वो डाल कर नाटक करने के समय किसी को बिना पता चले उन लोगों को चला दो गजनी की नजर में ये एक एकसिडेंट होगा और क्या मरने वाले के घर वाले खून के आसूर होएंगे उसके बाद पैसा दे देंगे तो वो सब हमेशा के लिए चोप हो जाएंगे क्योंकि वो सब बिन माबाप के लावारिस से अपने MP के हाथों में ही है रियल स्टेट रेजिस्टर जैसे सारे डिपार्टमेंट उसके पास है आज के दिन उसे निकाल दिया तो उसके बाद CM भवानी सिंग को जरूर बनाएंगे और वो अपना दुश्मन है वो हमें कमाने भी नहीं देगा कमाया हुआ पैसा बचाने भी नहीं देगा उसके बाद तेरे सारे बाल निकालके हम सभी को भीग मांगते हुए मंडी के पास बैठना पड़ेगा मैंने जैसा सोचा है वैसा होना चाहिए तुम सब के लिए काम है हाँ? अभी बताता हूँ गजनी सब कुछ होके लेकिन कौन को नातमदाह करेगा अभी तक कुछ पता नहीं बता दाओं शास्त्री अपने बाबा के नाम भी लिख लो उनकी बेटी की शादी का इंतिसाम हो जाएगा बहुत बहुत शुक्रिया गजनी पंदराजार एक साथ मिल रहे हैं गाव में मा को पैसे भेज़ूगा तो खुशी होगी लेटर में लिखा था तकलीप में होगी ठीक है ठीक है शास्त्री इसका नाम भी लिख लो गजनी वो पाच्वान नमबर मैं बनूगा गजनी शास्त्री चाहिए तो ऐसे ही ले लो ना तुम इतनी तकलीप क्यों उठाते हो ऐसा लूँगा तो वापस करना पड़ेगा अच्छा मौका है बड़ा माउंट है ना मैं पत्नी को भेजूँगा वो बहुत खुश हो जाएगी उसका मन बदल जाएगा और चली आएगी ऐसी मेरी आशा है तो जाओ और हिला कर रख दो मैदान में उत्रे बिना जीत हासल नहीं होती है एए क्या है क्या समझ के रखा है मुझे दूँगा एक हाथ दीदी देखो नहीं यह पागल हो गई है मैंने तो सोचा कि तुम दोनों के बीच में सिर्फ दोस्ती है पर तुम तो दोस्ती से कुछ ज्यादा ही आगे निकल गई चल जाए हां से बड़ी बेशरम लग्की है बेशरम कहीं कि अभी पैर से चपल निकाल के मारती हूँ चल जाए हां से इतनी बड़ी हरकत करते हुए एक पर भी तुने सोचा नहीं अब दुबारा अगर यहां नजर आई तो तेरे हाथ पर तोड़ डालूंगी अपने उद्योग मंत्री बाबु नाई को मंत्री पस्ये निकाल दिया गया पार्टी की सभा में मुख्य मंत्री ने खुलासा किया घबराईये मत आपके मताबिक सारी तायारियां हो चुकी है खया हुआ पत जल्द वापस मिल जाएगा ए चलो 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 जल्दी चलो साब ए समाल के कोई पन नहीं आना चाहिए मेरी पत्नी को चेक अप के लिए होस्पिटल ले जाना घजनी होस्पिटल से आते ही तुरन बिजवा दूंगी ठीक ठीक जलो गजनी क्या है तुमसे एक जरूरी बात करनी थी किया है जल्दी बताओ इसमें उस लड़की की कोई गलती नहीं घजनी सब गलती हमारी है ऐसके बाद बिना झाएथिये चलीजाती SEC तुम सक्षमूच प्यार करती हो तो सब के सामने गले लगा कर चुम्मा लेना पड़ेगा ऐसा घजनी लड़की की इजद उतार दी पागल हरामी कहीं के अपने जैसे लोगों की किसी की छोड़ी हुई या किसी की विद्वा से ही अपनी शादी होती है और तुम्हारे जिंदगी में अच्छी लड़की आई तो शादी नहीं करते हो गजनी कल लेना चाहिए तुमको कोई भी लड़की एक लड़की से प्यार कर सकती है गजनी तुमसे जुदा ना हो इसने तेरी गुणनागर्दी को पसंद किया उसने दिदी गजनी के दिल में कुछ नहीं होता तो उस दिन भीहारी इसे तना लफ़णा करता था गया तुम्हें बताओ जब तक सोनी की चैन गले मेरेगी तब तक कीमत का पता नहीं चलेगा जब हो जाएगी तब पता चलेगा वो मुझे भी पसंद है यार पर कल को अगर मुझे कुछ हो गया तो वो तो रस्ते प्या जाएगी यार गजनी हमने उसे बहुत बेज़त किया अगर उस लड़की ने जहर पीकर अपनी जान दे दी को तो तुम भे मुसीबत में पढ़ जाओगी जाओ गजनी जाकर उस लड़की से बात करो मैंने उस लड़की को बहुत मारा है नहीं दीदी मुझे पार्टी के आफिस जाना है वो सब कुछ हम देखनेंगे पहले तुम यहां से जाओ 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 दिल के तुम महमा हो हां मेरी तुम जाओ बोलो तो जानम दिल हम चीर के दिखे लाए काजल ओ काजल का है मैं उसका पती हूँ काजल बाद मैं बात करता हूं काजल काजल मुझे माप कर दो काजल मानता हूं तुम्हारा अपमान करना गलत था लेकिन मेरी भी क्या गलती है तुम इनी तो आकर चुमा दिया था न तब भी मेरी गलती है क्या लड़किया आकर गले से लग जाएगी तो खुशी से पागल हो जाओंगा क्या मैं गुसा आ गया था मुझे इसलिए खीचकर एक लगा दिया लोग चाहिए कुछ भी कहते रहें तुम्हारे पास तो दिमाग है न है कि यार नहीं करता तो डूंटे हुए तुम्हारे घर आता अंचाने में गलती हो गई सुनो मैं गुनायकार हूं यही न शादी करूंगा तो सिर्फ तुमसे और किसी से ने कपड़े लेक कर रखूंगा चलो चलते हैं नहीं मैं नहीं आउंगी क्यों मैंने तुम्हें मारा इसलिए नहीं तुम शर्मेंदा हो मुझे मारा इसलिए प्राइश्चेत करने आये हो यह सब मुझे नहीं चाहिए मुझे तुम्हारा सचा प्यार चाहिए मुझसे प्यार करते हो इसका उस वक्त मेरे पास आना, तब तक मैं ना तुम्हें देखूंगी और ना तुम से बात करूंगी, और तुम भी प्लीज, मेरे सामने मत आना, तुम्हारी पत्नी बनना, और तुम्हारे प्यार के अलावा, मुझे कुछ नहीं चाहिए। यह तुम क्या कह रहे हो, मेरी समझ में नहीं आ रहा है, जब कहा मेरे दिल में तुम नहीं हो, तुम मुझे बुला रही थी, अब कह रहा हूँ कि दिल में हो, तो जाने को कह रहे हो, दो महीने क्या, दो साल भी हो जाए ना, तब भी तुम मेरे दिल में रहोगी। तो मेरी जान हो काचल चलता हूँ की नान हो इनकी। कि अधर बाबैए कि मांच्रे-क व्हुंड़ है ईंगतित दे शूरा है कि गुत कि अधरने कि दिदो हम चाहि उपती चाहिए कि अधरने कर सेलाछांश कि अधरने कर दो कि अधरने कर Imam peace कि अधरने कि घतने कर दो कि मांच्री कि मंध्रि उनादादो कि मंध्रि उनादा कि मंध्रि on उनाद сов łत कि मंध्रि प्रेज फिलित! है उता है कमें वा फैक दोली शब पार! करें अग्जा ऐसे पर भुआ खूए तो झाए ऐसे अ थेरो के विए थे यह थे अब है एड है क्यों जालकर हो गाए के नहीं जाले बचाए उस्पिटल लेकर गए घ्रने कि पर पीसे जादा हो गया है इसे इंजेक्शन दे दो की के डाप्टर झार्णी यह देखो क्या हो गया है हम सब को छोड़के चले गया था था थे बैट बहले शाव इस जोड़ चले गया अब हमको कौन पड़ाएगा बाइया गजने बाइया क्या है देगो नहीं के सबकुछ क्या हो गया जुप हो जो जो घुपुट और बचले तुम होते तो ऐसा नहीं होता गजनी भीया स्पॉर्ट पे तुम भी नहीं थे ना कहां गए थे ठीक है वो सब बोलाकर अब क्या करना है वो सोचो किस किस को क्या क्या देना है सब कुछ दे देंगे भाई मैं सोच रहा हूं कि मैं भी क्या जिन्दा हूं कि अछ जिन्दा हूं क्युक्छ लुक्तत्र कते शुम तो हर आदमी को दो दो लाक रुपए दो पांच लोग वही जल कर खुदकुशी कर लेंगे ये का था ना अब देखो तो उनेच से 15,000 रुपए देका जबरस्ती जान शमार दिया ये बात अगर भार पता चलेगी तो मेरी कुरसी हमेशे के लिए चिंजाएगी रात भर में खोई होई कुरसी वापस चाहिए कहा था मिल गई ना क्या सर आज कल कौन आत्मत्या करने के लिए आता है आ किसीने नहीं देखा भाई आकर देखा होगा तो प्यार प्यार तुम समझती को नहीं मैं तुम्हारा बाप हूं मेरी इज़त का क्या होगा इडियर की तरह बाते कर रही हो इस दरॉक ऑफ द वर्स्ट और डाड उन्हें से मत कहिए आप जैस सोच रहे हैं वैसा कुछ भी न यह क्या पती जैसा इन बेक्वीन डूरा सेक्स विद इम ठीव बड़े होकर भी आप मुझसे इस तरह का सवाल कर रहे हैं अगर वो गुंडा नहीं होता ना तो आज मेरी लाश किसी समंदर में बह रही होती या तो बरबाद होकर एक जिन्दा लाश बन गई होती मुझे सम जी ओके ओके किसी औरों की बातों पर विश्वास करके मुझे आना पड़ा मैं समझ गया बट अच्छा या बुरा मुझसे बहतर तुम जानती हो भाईया मेरी खातर दो महीने और समाल लीजिए पैसे ले रहे ना तो संभाल लेंगी कि अरे क्या करूं मेरे तो टाइम ही खराब चल रहा है तुम्हारे सीर पर यह खून के निसान कैसे लाइट से नीचे गिर गया भाई प्लाइट में से हाँ पेशाब जाने के लिए बातरूम का दरवाजा खोलना चाहा तो मेंडोर खुल गया भाई फट करके नीचे गिर ग गले पेखुल का साइब ट्रैक पर सरक के सो गया था सुमो चार पांट ट्रेन ने मेरे गरदन के उपर से निकल गई त्रेन जी हाँ एक आदमी सोय यह बोल का सोच बिना ही चले जा रहे है पता नहीं उन्हें किसने लाइसेंस दिया है यह करा चार पांट ट्रेन गले के कुछ नहीं भाई मैं ऐसे सड़क पर सोया हुआ था एक बुल्डूजर आया मेरे उपर से चले गया अच्छा बच गया कुछ देर आओर मेरे उपर रहता तो मैं मरी ही जा चलता हूं भाई दोमटनी मुपर लगा लिए क्या रहे है उससे तेरे गाँ में टामाटन की चलनी कहते हैं अरे लावाई दोल टोड़ी छलता है लाल रहे तो में टोल राख जोलता है सब्सक्राइब करें तो अब यहां कैसे मेरी बेटी की शादी है तुम्हें इन्मिटेशन देने आया हूं वह तो अभी पढ़ रही है ना अच्छा रिष्टा मिल गया है इसलिए शादी कर रहा हूं सर आपने पैसे दिए इसलिए आपके घर आकर आपका प्राबलम साल किया इसके लिए मुझे इन्वाइट करने के का ज़रूए तैंव बहुत तुम्हें तो तुमने अपना काम किया उसके बाद इस दुनिया में अगर उसको कोई दोखा नहीं देगा तो वह तुमारे माबाप है यह तुमने काए मुझ्छ मैं आउंगा तो आपका अपमान होगा सर इज्जत इंसानों के पास नहीं दिल में होनी चाहिए तो मुझे खुशी होगे क्या गजनी शादी में चलें क्या जाओंगा वहां काचा लाएगी लिए उसे एक बार देखना है यार आ का तो आपक्या का अखिश्ची नमस्ते नमस्ते निसी ले ये मुझे नहीं चाहिए जुझे ये पैसा ही मेरे भाईब्धा की मरने की वजा है ऐसे पैसे मुझे नहीं चाहिए नहीं चाहिए तेरा भाई जहता था कि तो पढ़ाई करे proportion ले रगां ले अ कर भिवा अ को कंसे पर कि कि करना है हाँ हाँ बोलो ना शीवा हाँ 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 है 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 फार इस वास्टर का नाम याद किया था था कर दो हम भी इसको बचाने की कोशिश कर रहे हैं अबी पेटरोल कहा आपने हाँ लेकिन ये सब तो किरोसिन डालने से केरोसी नोप एटरोल मिलाने की वज़े से जबी मरे है पोस्पोटम रिबोट नहीं देखिया आपने क्यों रहे हमने तो सिर्फ किरोसिन घंजा था ना याँ शुवम भासकर का आदनी है नहीं तो उसने भासकर का नाम क्यों लिया पदाने भया मझे भाइस से बिलना पड़ेगा बहला है। गजनी को बहुसकर पर शक हो गया है। बहुसकर अगर गजनी को मिल गया तो सच्चाई के पता चल जाएक। बहुसकर को खत्म कर देंगे। तो गजनी का शक हम पे होगा. एक बकरे की बली देना हो तो उससे कसाई के खार मेजना ही पड़ेगा मैं धर्मातमा बात कर रहा हूँ अब बोलो एक जरूरी काम है हम अभी मुंबई में नहीं हूँ बिहार में वो अपने गाउं में कहा बात है फोन पर बताओ तुम्हारा हमारा एक ही दुश्माट उन पांच लोगों को मारने वाले तुम हो कह कर मैं घजनी से कहूंगा वो घुस्टे में तुम्हारे पास आएगा उसे वहीं फिनिश करना है बिहारी ने भासकर को पैसे से खरीद लिया था अपना नाम मिट्टी में मिलाने के लिए पांच लोगों को जला दिया बिहारी? हाँ गजनी अपने बिजनिस को बरबात करने के लिए ऐसा काम किया है ये कैसे हो सकता है? बिहारी ने भोन पर बताया भासकर बाजू में ही था चांज से मार दूँगा भाई बिहारी को भासकर को सब को मार डालूँगा ए गजनी ऐसा नहीं हो सकता बिहारी अपने गाउं में है उसके गाउं में तो क्या? उसके घर में जाके मारूँगा एक पैक से दूसरे पैके बीच में जतना समय होता है न, उतना समय काफी है मुझे दस लोगों को मारने के लिए, अभी जाके मारता हूँ ए घजनी, मैं भी तुम्हारे साथ आउँगा, एक तरह से उन पांच लोगों की मौत का जिम्मेदार मैं भी हूँ चलो, चलो, भरोसा नहीं, भरोसा नहीं, भरोसा नहीं है मुझे, आप इसलिए, मेरे रहते हुए आप को जाएंगे, मैं ख़दम करूँगा, आपका नाम लेकर मैं उसके गाव में जाओंगा, और एक ही जटके वो उसका सिर काटकर लियाओंगा अरे, चलो गजनी, गजनी सभाल के वे इह, गाड़ी रो च्या हुआ अगजनी दिल में कुछ गाटर लग रही याग चोटे जग्गू की नजर कुछ अच्छी नहीं लग रही थी उस दिन की कॉलेज की बाद दिल पे लेके बिहारी को फोन ने कर दिया उसने यह गाँ बिहारी का अपना है अगर उसे आने का पता चल गया तो हम बचेंगे नहीं गजनी किसी को भी असौल करने जाते थे उस समय मैं भाई तुमको घोड़ा देता था ना मर्डर करने जारे हो यह जानकर भी क्यों घोड़ा नहीं दिया टेंशन में देना भूल गए होंगे दस दिन से भासकर की लापता होने की ख़बर किसी ने भी ने दिवाई वह सब छोड़ो मुझे तो छोटे जग्गू पे शक हो रहे हैं बिहारी के गाउं में जाकर तच्चाई का पता रगाना होगा एक सुमो को बलाओ वह बिहारी के गाउं के हालात पता करें तो कोई कॉंटेक्ट नहीं कर पाए नया सिमकार डाल दो कि एक कौन हो तुम को क्या चाहिए मुझे क्या चाहिए बोले तो क्या चाहिए पूछ रहा हूं मैं रियल एस्टेट काद्मी हूं यहां कोई अच्छी जगह मिलेगी क्या है यह देखने आया था आए दिखाता हूं आपके गाउं में गाई चराने वाले मोबाइल से बात क में भी यहरी चराने वालों से लेकर गरके नौकार पक सब्कों मोबाइल देर खा है गाउं में कोई एंटर हो तो मैसेज मिल जाता है यह क्या बखवास बखरी बात कर रहा है तुम क्या ब्यारी बात करहें हो तो मुंबईया डॉन है समझे और तुम लोगी भगवान को नह यार आप बिल्कुल सही कह रहे हो हम इतना नहीं मानते हैं यहां पर जंटल्में धोती पहनेंगे तो गाहूं वाले तुम्हारी यह सिंगरा फिमस है तो हमारी यह वड़ा बाव फिमस है आप तीरक लगाते हैं हम सब को तीरक लगाते हैं रेमोट्व जो रोड़े तो टकला बना लेंगे हैं यह एक बार में टकला बना दोना हमारा सारा माल चीन कर ले गए और नहीं सारी प्रपरटी भी चीन कर ले गए वहां पर दॉलर सब लोगों को अच्छा खाजा चूना लगाया तुमने हमें क्यों दोका दिया अरे क्यों रोक कर आंसू बहार हो मेरे पास त लेकर घर का काम करने वाली तक सब को मोबाइल दिया है व्यारी ने गाओं के चारो तरब कोई भी आए दो किलो मिटर पहले इन्फोर्मेशन मिल जाता है व्यारी को घर के चारो तरब 40 फीट तक आदमी रखवाली करते हैं उस घर के पीछे बड़ी नदी है उस नदी के अखले हो जाओ ठीक है वाई क्या बढ़रो अरे चूपरे कर दो प्रुकु और अरे प्रुकु और प्रुचंब ऑल जो कि उसाग rainbow तुपी जुपी जुपीज मार्ब से लुपीजियों को बज़ाे बारा जायक परोगाज़ वर आप जायक हो तुपी वर्डारा भीक्ग को चुपीजिदाना सोफमाना जायक हुँ झाल लाराण – जुपी जुपी हम प्युत में जुपी लुपीजिको कि हमगो मेरे बात सुनों तुमको जो चाहिए हम देंगे रुको ट्रेयर पाज मट लोगों को चला कर राखकर दिया और है सब्सक्राओ अरे वह मेरे पास नहीं है धर माथ के गिरप्त में बात लोगो चलाने वाला भी धर मात्मा भी है ऑई के बार laughed करता है हमाइब को मरने वाला इंसान कभी जूत नहीं बोलता सचाय जाने बिना मुझे मारोगे तो बात भी देखो तुम भी जिन्दा नहीं बचोगे ये तु क्या कह रहा दर्मात्मा जबाद करा क्यों फोन लगा रहे बताता हूँ चल्दी करो तब तुमको सचाई का पता चलेगा दर्मात्मा मैं बिहारी बात कर रहा हूँ गजनी को खतम कर दिया हूँ सूपर बिहारी सूपर तुम मुंबाई के हरबर लाइन में ही नहीं उदर कांदी वली दर बोरी वली चर्च गेट के जो भी एरिया में जो चाहो वो कर सकते हो तुमें जो भी लड़की पसंद हो उसे उठा सकते हो मैं बीच में नहीं आँ कि उस गजनी की लाश वेज तरफ नहीं आनी चाहिए उसके टुकड़े टुकड़े करके चील और कवों को खिला दो अब पता चला ना 500 को मारने वाला वही है और बताता हूं गजनी तुम्हारे टुकड़े टुकड़े करने को कहने वाला भी वही है तुझे छोड़ दिया तो मेरे वहां पहुंचने से पहले ही फोन करके मुझे मरवा सकते हो आज के बाद शेहर के किसी लड़की को तुससे तकलीप नहीं होगी जिन्देगी में पहली बार अच्छा काम करने जा रहा हूं मैं अच्छा काम करने जिसने दिया है दोखा मुझे को बच नहीं वो पाए गजनी गजनी आया गजनी लूटा जिसने धर मेरा पच नहीं वो पाए गजनी गजनी आया गजनी जिसके लिए लड़ा सबसे लड़ता है अब उससे मुझे चान का दुश्मन बना है वो जीना सिखाया जिसने मुझे पार पीट पे उसने किया अपना बना के चला उसने जिसने दिये है सखम मुझे दुनिया दूगा उसकी चला ओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओ मां का प्यार मिला ना मुझे छोड़ गई वो रोते मुझे पाला मुझे हाँ जिसने जुर्म सिखाया उसीने मुझे राहे थे गुनाओं की उसने मुझे हथियार दिये उसने कराए जो भी जुर्म वो सारे ही मैंने किये किस के करें विश्वास अब दुनिया में विश्वास है ही नहीं जीवन है ये रण भूमी जुद करना है उससे मुझे दोखा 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 गजनी तुम कैसे जिन्दा कैसे बच गया यही ना नहीं गजनी तुम तुम्हें तुम्हें यह बोलना बताना बताना कमीने की उलाद बता जबान क्यों बन्द हो गई तेरी बताना तुन्हें दीवार पे सर्मानने को कहा तो मारा पहले मेरी चान लेने की बाद तुम्हारे दिल वे आई कैसे ? तुमम ने जिसको कहा मारो उसको मारा जिसको कहा गाली तो उसको गाली दी ? जब भी मैं आपको भाई कहके बोलाता था तो आवास दिल से निकलती chef my मेरे दुबान से नहीं निकलती थी पर तुम में से किसी ने भी मुझे अपना भाई नहीं समझा तुम्हारे लिए तो गजनी का मतलब घर का कुटता एक महंती जूटा काने वाला एक नौकर है न है न मचली का दुश्मन चाल साप का दुश्मन चीटी पुलिस का दुश्मन चोपर गुंडे का दुश्मन गुंडा ही है नहीं चाहिए ये का मुझे नहीं चाहिए भरोसा करने वाले को जिन्दीगी भर की वाफा का ये सला दिया तुने तुम्हें अब सिंदा नहीं छोड़ूदा अपने स्वार्थ के लिए तुम किसी को भी जला सकते हो लेकिन जि क्यूं पांच लोगों को जलाया क्यूं गजनी से दुश्मन ही ये सोचके पश्टाएगा तुँ भाई भाई कहकर पीट में छुरी भोकने के लिए अफ्सोस होना चाहिए तुझे तुम सब का विनाश कर दूँगा मैं विनाश कर दूँगा विनाश कर दूँगा माफ कर दे मुझे मुझे माफ कर दे धर्मात्मा से कोई भी दुश्मनी करता तो उसकी मौद धर्मात्मा के हाथों से ही लिखी जाती थी या इसी बात का बदला लेना चाहते हो ना यहां से जिन्दा बच कर जाओगे तब ना डरा रहा है क्या मुझे पागल समझत है क्या मेरे पासे तेरे आदमी तेरे साथ है इसलिए हिंबत दिखा रहा है यह पता तेरा च्छोटा भाई का है क्या का है फोन करो फोन करो फोन दे फोन लगा रहे जब मैं जाओंगा तब बात करेगा अगर नहीं गया तो बात नहीं कर सकता कि छोड़ दो भया चोड़ दो भया थे अधी मेरी बात सुनो मुझा चगु चाहिए अरे गजणी मुझे उठा कर लाया है तेस ठाली में खाया उसी में छेट करता धोके बाज क्या रहे कैसा धोका पांच मासूम लोगों को जिन्दा चलाने वाला तेरा भाई धोके बाज है भाई बहन प्यार अभिमान भरोसा विश्वास इनका मतलब जानते हो तुम लोग पांस साल पहले तेरे भाई को ड्राइविंग करके ले जा रहा था मैं अचानक हमारी गारी दुश्मनों के ट्रक ने उचाल दी तेरे भाई को कुछ न हो जा इसलिए एक हाथ से उनको और दूसरे हाथ से स्टेरिंग पकड़कर मैंने ब्रेक मारा सरफेर स्टेरिंग लगने से खून निकलने लगा इतने में किसी ने चांकू से वार किया पूरे शरीर पर खूनी खूनता काँ चीक आयते फिर भी मैंने उन्हें बचा लिया हॉस्पिटल में आग खुली तो मुझे दर्द नहीं हुआ मुझे इस बात की खुशी हो रही थी कि अपने भाई को मैंने बचा लिया जब पता चला कि भाई ने बिहारी को मुझे खतम करने के लिए का तो गुस्ता नहीं आया आखों में आशू आ गए थे क्या रहे घड़कियां देखकर खुजली होती है माफी मांगने में चरम आती है तुमें बचाने के लिए मुझे आना पड़ेगा तुझ जैसे दरिंदो की कारिस्थानिया देखता रहा इस बात की सज़ाद दी है भगवान ने मुझे मुझे मत पारो मुझे छोड़ दो अब तु किसी पे हाथ नहीं डालेगा किससे बात कर रहे हो ए धर्मात्मा अपने भाई को आखरी बार देखना चाहता है तो घर के बार जाकर देख वहाँ पड़ा है तेरा चोटा भाई उठवाले उसे जटकू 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 नहीं भाईया उस गुलाव ने अपने छोड़े का हाथ का और दिया भाईया मेरे पहली कहाना है उसे क्प कर देना चाहिए था अपने सुनख ल्यवा का तो सभी तुम्हारे साथ हैं सब लजनी ने फोन किया भाई दर्द हो रहा है जलन हो रही है अब तुझे पता चला जिनको तुने जलाया उन्हें कैसा लगा होगा अब हरो तुसे याद करके रोई का मेरे घर का जूटा खाना खाने वाले जानवर हो तुम पीछे से वार करते हो मैं तुम्हें जिन्दा नहीं छोड़ूँगा घर पे बैठके बक्वास कर रहा है लेकिन मैं मैं मैंधान में उत्रा हुआ हूँ मेरा अगला शिकार तेरा दूसरा भाई है जिस दिन मिल गया उसे छोड़ूँगा नहीं अपने चाकू तलवारे बंदू के जो कुछ भी यह सतयार रखना भाईया भाईया क्या कहना है वह मुझे बताओ भाईया चोड़ना नहीं छोड़ना नहीं खतम कर दो उसको खत्म कर दो जिल दिकर ओर है फ़े का पाड़ा है तो आप अपने काम पर जाओ ए तुम क्या ख़ड़ ओगे काजल पर अब देखो यहां कितना सा नाटा चाया हुआ है अब उसे मिलना नहीं होगा क्या किसी से खबर पहुँचा तुमगी काजल काजल एक मिनिर उस दिन मैंने अंजाने में तुम्हें बहुत मारा दिल में कुछ भी नहीं रखना मुझे माफ कर दो काजल अरे तुम गजनी से प्यार नहीं करती तुमने ऐसा कहा है ना पर वो बहुत अच्छा लड़का है तया करके तुम उससे शादी कर लो एक और बात में तुम्हें बताना चाहती हूँ मैं चाहती हूँ किसी बितरा तुम्हारी शादी उससे हो जाए क्योंकि वो तुम्हें बहुत दिल से चाहता है कि दी प्रोमन पर अचम्हारी पर गजनी गारी में बठाए है वो तुम से बात करना चाहता है अ कि अ कि अ कि अ कि अ भुआ अ कि अ बैटोफ प्रुआ कि अ पर जय याद किया ना इसलिए आ गया तो शोश समझ के बताना तुमने मुझसे यही कहा था ना तो कहने के लिए आया हूं तो मुझे पसंद हो जिस दिन ये वास समझ में आ जाया उस दिन मैं तुम्हारे दिल में कुछ और है तुम्हें मारने का पश्टावा था इसलिए तुमसे शादी की बात कि अच्छा हुआ सब्सक्राइब तो जाने चांक कुछ चाहां नहीं मैंने कि चलती गाली में क्यों चड़ रहा का देख कहीं कि कि किसे का दखा रहा तू बताता हूं और तक हो या मर्ण का हो मैं बैठूंगा तो क्या फ़र्क पढ़ जाएगा है जरो जरा उदा खिशको हटो यह बेशरम कहीं किया है क्यों पता हो तो नाम से बुला सकता हूं ना तेरी नानी की नानी जहसी की रानी नाम तो बहुत बड़ा है तुम्हारी हुमर कितनी है एक्सपिरियन्स रहेगा तो और भी अच्छा रहेगा अच्छा बता तेरा पती या काम, कॉंटरे क्टर क्या भहरे कई कार्टर नहीं रहे, मतलब डीकर्ट लेकर जो पैसे खिश देता हुआ ही ना वैसे कौन से रूट पे काम करता है इसी रूट मेरे ये क्या बात करते करते आचानक आवाई मर्दों वाली हो गई तुमारे कमी ने सुनाए नहीं देता क्या ये मेरे नहीं मेरे पती की आवाज है अरे बाबरे कंडेक्टर को सीटी पकड़ना चाहिए हथियार यू पकड़ा है उससे सिर्फ हथियार पकड़ना आता है चलाना नहीं बाल बाल वज़ी गिया मैं तो गजनी कैलासबुर से रमीन बेचने वाले सारे किसान मुंबई आ रहे हैं है क्या मिले वो शिकार को छोड़ दे वो कोई पागल है क्या तुम सभी बिलकांके फार्दू आदमी हो जारे है हलो बांदरा पुलिस टेशन मैं इस पी बात कर रहा हूं साब कहा है साब अभी कुछ काम से बाहर गए है बद्रिरत कहा हो तुम रजिस्ट्रेशन ऑफिस में बाई साब आतो वहीं दो मैं वहीं आ रहा हूं कि इतनी स्वीट में चला रहे हो नब्बे पैसे एक सो नब्बे जाने दो नहीं तो इंकाउंटर में नाम लिखकर तुम्हें शूट कर डालूँगा मैं अंदर क्या चल रहा है रेजिस्ट्रेशन चल रहा है भाई मैं बाहर ख़़ा हूं यह लीजी पैसा पैसा दे रहा है भाई अंदर आ जाओं क्या अंदर साहिन हो रहा है गजनी नहीं गजनी ए भाई भाई वे पिए पारी कहता था उसे एंटाइम पर सेंटिमेंट जाग सकते हैं बात में रेजिस्टरेशन है आप आज आईए कि अगे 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 कि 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 अगे । P सार काज़नी का भाग रह रहा है वो बस्त्री भाई को मार के जा रहा है कुप उस काज़नी का भूकर दो जाषे, लो कैसे को गज़नी गज़नी ही पीछे सक्ति सारी एए, जल्दी बगा, जल्दी बुर्णाओ, जल्दी बुर्णाओ ओटे, ओटे, ओटे उल्दी में भॉबरे जर्णाओ यह जिल्सलिए खोपी, खोपी, उट कोपी. उटाओ खोपी. खोड़ो खोड़ो खोड़ो, घॉटो खोड़ो खोड़ो खोड़ो. मैंने यहाँ. गोपी से लेकर द्याँ. जोओ मज़े, गोपी. कि आप दूमान दर समया थो कि एप दूख था ये इस राइट शोल्डर जब हो स्पीडर कर दो ओके सर कि अजनी थोड़ा पीलो घजनी धर्थ को पता नहीं चलेगा थोड़ा पीलो घजनी धर्थ कम हो जाए थोड़ा नहीं यार अब क्या करें बाबा होस्पिटल के पास पुलिस होगे जल्दी से बेहन के खलने चला लेकिन वो तो अभी डॉक्टर पढ़ रही है न कोई बात नहीं कि अजनी को पता चलेगा तो बाट में देख लेंगे तू पहले फोन लगा देखा है देखा जब से तुझे कुछ और नहीं देखा मैंने एक तेर से बाओ जाने चा कुछ चाहा नहीं मैंने जल्दी आजो दिल के तुम महमा हो हाँ मेरी तुम जाहो बोलो तो जानम दिल हम चीर के दिखे लाए गोली लग के गई है हड़ी को कोई नुकसान ही हुआ है मैं मेडिसन लेके देते हूँ ये क्या आपसा फेट का है ये दवाई ये डॉक्टर के पर्मिशन बना नहीं मिलेगे डॉक्टर अब मेरा भाई कैसा है पूलिस पंडे लॉयर डॉक्टर लोग सभी मिलकर अगर प्लान करके ऑपरेशन थेटर में काटेंगे तो ऐसे कैसे रहेगा पूरे चप्विस वार हैं सिर्फ जान बच्ची है जिन्दा भी है लाश की नमान किया रहे हैं बहुत गलत किया रहे हैं भाईया भाईया हालो मेरा नाम लक्षमी है मुझे कुछ मैडिसन चाहिए आप निकाल के रखिए मैं लेके जाती हूं कौन सी मैडिसन चाहिए मैडम टू माइक्रो प्लास्टर छे बैंडेज ठीक है आप आजे ही मैडम आजे ही कि सर्व मैं लक्षमी यहली जेडवाय थवाय ऐगा च्जत्री दीजए कितना हुआ चाहसो पिछासी रुपए हुए है मैड़म दओ आगी दी द्यानेक। में को बोला तो पैसे देख जा रेहने है मैडम अ automotive प्रिक्रें sequel दीज़े थे मैड़म हिए क्या हुआ का था किष्ट अधाम अधाट अगर गोरे गाउं ग्रांट रोड ये सारे चेक पोष बहुत स्ट्रॉंग है उस रूट से वो मुंबई से बाहर नहीं जा सकता गोपाल लगर के बीच रास्ते से आकर गलीमफोर्ट रोट से निकल के गॉल्फ रोट के पीछे आकर इस तरफ जीपी रोट पे आने का मौका नहीं है उस तरफ मिट चौकी है, माच एक पोस्ट है इन सब के इलावा एरपोर्ट के पीछे एननपी कलोनी है उस दिन मेरे साले ने बताया था कि जब वो बात कर रहा था तो फ्लाइट की साउंड आ रही थी वो उपर उनने वाली फ्लाइट नहीं थी एक टेक ओफ फ्लाइट थी और एक लैंड होने वाली फ्लाइट थी एरपोर्ट के पीछे शेहर में सिर्फ एक ही जगा जो किसी को नहीं पता लेकिन मुझे पता है तरसर वो देखिये, आग रहा है जो, तुम शूट नहीं कर सकते है पगार नहीं लेते हो क्या, यह दिवाली की बंदू कह गया, सारे पाफ मैं अकेला करूँ अजय, गजनी, बात करो गजनी गोपी कहा है यार उसे पुलिस ने अरेस्ट किया है गजनी, उसे कुछ भी नहीं होगा डॉक्टर बेन को बुला क्या बात है मुझे बताओ गजनी डॉक्टर बेन से कहना, कि मुझे गोली लगने की बात, वो काजल से न कहे बेचारी काजल, पता चलेगा तो दुखी होगी अभीताक उसे बहुत दुखती है बेचारी, काजल से मत कहना सर, हाथ में पट्टिक ऐसी, नीचे से गिरा था या उपर से गिरा था शरम नहीं आती, तुले हम एक लड़की दोकार देकर दवाईया लेकर भाग गई बोल रहा है मुश्क्रा रहा है, तेरे जैसे को क्यों चाहिए वाइट पेंचर्ट, ताड़ी पेंट कर घर में बैठ जा सच में वो घाव पे लगाने वाली दवा थी ना उस दवाई से ओपरेशन भी कर सकते हैं सर इससे पहले तुने उस लड़की को देखा है क्या नहीं देखा सर अरे लोगनात, इस टपोरी लड़के को सीक्रेटली हल्प करने वाली लड़की कौन हो सकती है उसका चक्कर किसी लड़की के साथ था क्या वो भियारी एक लड़की को उठा लग गया था तो हम सबी गए थे ये वो लड़की कौन थी पता है जब पूचा के उस लड़की को पैचानते हो तो बिना शर्माए बोल रहे हो कोरस में थूँ तुम मुझे अवाइड करोगे और मैं खुशी से रह लूगी ये कैसे तुमने सोच लिया मुझे सब कुछ पता है तुम अपने आपको दोका दे रहे हो तुमें धोका पसंद नहीं है ना मैं तुम पर बहरोसा करती हूं चौ क्यों रहो तुम अजार कुन कर दो मैं नहीं डिलगा तुमने अपना रास्ता बदल दिया तुमारे वजह से मेरी जिन के बरबाद ना हो यही सूच रहे हो ना तुम यह सच नहीं है तुम नहीं मिलोगे तुम मेरा जिना बेकार है जिस पर बहरोसा किया उसी ने दोका दिया यहीं सोच का डरते हो ना तुम्हें मुझ पर भी बहरोसा नहीं तुम्हें एक साथी की जरुवत है मैं हूना मैं हमेशा तुम्हारे साथ रहूंगी शर्माय बिना मेरे गले लग जाओ अगर रोना चाहते हो तो जी भर के रोलो दिल के अंदर का बोश हलका हो जाएगा जीवन में नया भरोसा मिलेगा और नई हिम्मत मिलेगी जब मुझे पचाने के लिए कोई नहीं था उस वक्त तुम अकेरे सबका सामना करके तुमने मेरे हिर्फासद की अब इस मोड़ पे मेरा भरोसा तोड़के मेरे दिल में नफरत पैदा करने की अब बशशी फिर्मत कामा थोड़ी तुम चंचल हो थोड़ी मासूम हो खूबी है तुम मेला को हम क्या क्या बतलाएं दिल के तुम महमा हो हां मेरी तुम जाहो ओ रो तो जानम दिल हम चीर के दिखलाएं ये भोली भाली दिल नशी प्यारी प्यारी आदाएं ये हौले हौले करती जादू गरी थोड़ी तुम चंचल हो थोड़ी मासूम हो खूबी है तुम मेला को हम क्या क्या बतलाएं मैं रूप के हूं रानी तु इश्क का है राजा तनहा मेरी जिंदगी तू बन के बहा राजा आहा तेरे नाम की पहनी है चूड़ी तेरे नाम का ये कंगना है मेरी भी चाह यही मैं बनू तेरा ही सजना थोड़ी तुम चंचल हो थोड़ी मासूम हो तू भी है तुम मेला को हम क्या क्या बतलाएं कर रू़ी खना हमस्त अव्या अरवी तुम मु ऑपीर गिर्ण की कर उच vowels पैर के सिंग किसी देखा है जब से तुझे कुछ और नहीं देखा आथों में है तेरे मेरी चाहत की रेखा हें कर दी तेरे हबाले जबानी प्यार का तूले लेरे मजा पन गई अपनी प्रेम कहानी अब होंगे ना हम तो जुदा थोड़ी तुम चंचल हो थोड़ी मासूम हो तू भी है तुम में लाको हम क्या क्या बतलाएं अरे गजनी की खातिर एक कार चुरानी है तो यहां क्यों ले आए यह बाई आर से आने वाला कोई भी बेक्ति यहां उतर का प्रिशाप करता है यह पेड यह जगा यहां से आने वाली बदबूदार बास तुम्हें पता नहीं चल रहा क्या लेकिन तुम्हें यह सब कैसे पता है तो अपना टालेंट है उस दर चारा Susnay रोकी रोकी रोक्स है यह उसमें से आदमी नहीं, पांगय क्या बात करता है इसले हूं किसको देते हैं गजनी को देते हैं गजनी अपना काम पुरा करके हमें गारी वापस देता है इसे हम चोरी कि हुए प्लेस के लावा दूसरे प्लेस में जाकर छोड़ दें इसविश उपकी बाद इत्रे दिमाग कहा से है भाई वही तुमुझे पता नहीं यार पॉस्टर बन गया ने तिरा भाई आप समझ गया न अब समझ में आया धोका केसे कहते हैं दुख केसे कहते हैं सर्ज से लेके पैर तक सरसराहट हो रही होगी न शौक लगता है जैसे तुझे जिन्दा नहीं छोड़ूंगा मैं लालच का अंजाम जानता है नै तूटे पतीले भटे बासकेट की तरह वेस्ट बन जाएगा मैं चाहता तो एक पल में उसे खतम कर देता अगर वो मर जाता तो पहले दिन दिये चला कर दूसरे दिन दूद पिला कर और सूला दिन में पिंड़ दान करके उसे भूल जाता रोना पड़ेगा तलप तलप के रोना पड़ेगा जिंदगी भर उसके लिए तेरे दिल में दर्द होना चाहिए सड़ा हुआ आम है वो जिनदगी भंचूस बना कर पीना दोखे बास कहीं का? मेरे घर का जूटा खाना खाके बड़ा हुआ है तो, तेरी बोडी को काट के अगर चील कवों को नहीं खिला जाए? एए, मेरे बोडी काट के का सपना छोड़, देरे भाई की बोडी का जो कुर्मा बना कर भेजा उसे जानवरों को खिला मजने से खाएंगे, थूद! क्या हुआ भाई? जाओ तुम लोग! क्या हुआ भाई? क्या हुआ भाई? इसे नो इसतरे तलब्दा उआ नहीं देख सकता! आप भाई धनरी से अचिए भाई, छोड़नो भाई! क्या हुआ पाइव फारनो? भी जाफ बहुता है पहाणी नहाणी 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 कि र네 यहाणी किप Nebenin वो इस समय कहा है बता मज़ी अपने जीजा को ले जाकर वो स्लमेरिया के सभी लोगों को उठाकर लेया यह जो होगों के अजीजने टील्स में उनके बारे में कुछ डीटेल्स देंगे सहां में असानी हो पार पर दूसर का उसा निकाल रहे हो साहब अगर यह वर्दी तुमारे बजन पर ना रहना तो कोई भी तुमारे उपर हाथ उड़ा सकता है सब्सक्राइब करती है अंदर टेल में ज्याल कर तेरे हाथ पर जोड़ाइब कर देख रहा है वो सब केश तुम पर लगा दूगा और जब तुमको अंदर डाल दूगा तब पता चलेगा कोई लड़की उसा मिले आपकेट उसे कुछ नहीं पता तुछ नहीं पता तुछ नह सब्सक्राइब करने वाली एक लड़की है सर उसका पता चल गया है नमस्ते आईए भागना चाजनी क्या चल यहां से आपको जरी क्या नहीं चल यहां से पता गजनी कहा है इस उमर में इतनी नाच रही है तू उसे हर रोज मिले चाहिए न तू बदा नहीं कर तेरे बदन पे कीड़े छोड़ दूंगी बड़ारा मिलेगा तुझे तुम इंसान हो या शैतान तुम बे थो असल में एक औरत हो क्यों पासुम नड़की को इतनी तकलिव दे रही हो प्रश्च का हुआ है ना चोड़ी करने वाला सुमो सर गाड़ी कभी गाड़ी की चोड़ी करती है क्या तो गाड़ी का नाम नहीं है सर वह आदमी का नाम है तुम प्लिस स्टेश्चन समझ ना बसना आए आईये शराहिए यह रहा तलाब अपनी टोपी ड्रेस निकालकर मुझे दीजिया इसमें डूपकी लगाईए अरे इसके अंदर जाना है ए गजनी पूछा तो तलाब को क्यों दिखा रहा है आपने गजनी हाथे के बारे में पूछा थे ना वो इधर ही आता है मैंने बता दी अबास चलता हू हon. गजनी को पूछा तो तलाब दिखाता है आप गजनी हाथी के बारे में ने इह किसी और गजनी के बारे पूछ ले थे नहें जाए तो तब इकम्छे पता नहीं कि अपने गोपी और सुशी को धिर्मात्मा ने मार के ताला में डाल दिया है अपने एरिये वालों पर जूटे इलजाम लगा कर अंदर कर दिया है काजल को भी अंदर कर दिया है गर्जनी मैं उसे छोड़ूगा नहीं मैं अब भी चाहता हूँ उस एसपी को ठोक देता है एसपी राजाराम होता तो खतम कर दिता यार दीदी को पती राजाराम बन गया है सेंटिमेंट भीच में आ रहे है नहीं तो कब का खत्म कर देता है ए जीजा इंसानियत बाकी है तो हत्याराय धर्मात्मा उसे एरेस्ट करो या फिर जलाने वाला है भासकर उसे एरेस्ट करो और हवालात में जो दो आदमी मारे गएं उनकी छानवीन छोड़कर पोस्ट का रोब दिखा रहा है पोस्ट माटम कर दूँगा दीदी का पती है इसलिए बच गया है नहीं तो कब का खत्म हो जाता है अब देखना तेरी तो तो नो एक साथ मरोगे कि तेरा गुस्सा जाय से दीदी मैंने जो किया इंसाब के लिए किया यह बताने के लिए नहीं आया हो मैं तो दिल कोई फोन किया था क्या नहीं तो तुम क्यों इतनी चुपके से बात कर रही हो गर पर कोई आया है क्या नहीं तो कोई नहीं आया मेरी पत्नी जी से साथ से मुझे से फोन पर बात कर रही है लगता है कि वो गुलाम बनकर ढट से इल गई है अगर उसे कुछ हो गया न तो मैं चुप नहीं रहूंगा मैं भगवान की हर रोज पुझा करती हूँ ताकि सब कुछ ठीक हो जाए कि कुछ में तो ठीक नहीं हो रहा है असा क्यों लेकिन तुम्हें कुछ नहीं होना चाहिए मेरे लिए यह ज़रूर है तुम्हारे लिए तुम्हारा पति ज़रूर है शराफ से उसे ले कर दूर चल कियों अपने पती को एक ही पेट से जनम लिए अपने सगे भाईयों को दुखा देती है तेरे चेहरे के पशीने से ही नहीं तेरे दिल की धड़कन से मैं आचानी से बता सकता हूं मुझसे जुट बोल रही है इससे सचाई निकलवाने के लिए आया है तेरा अपने क्यों तो कैसे नहीं बोलती तेरे इन होटों पर उसके होटों से चम्मा करवाओंगी मैं जल्दी करो ले जाओ इसे जल्दी करो गजनी कि यह वल्दार क्या है यह सब यह फाई यार लिखे भीना जमाल लड़की को चौकी मेरा कर इज़त लूटने की कोशिए करोगे तो और क्या होगा तो चुटा मैठे लो पाओן बस्सके मेर ल cry बखाईएा लड़ कि NEWर इसे रखाए WINज झाण यह दिष हाईक कि मैं अल्देन इसफे तो पज़ी मिये किमने दो बाईए मिये किम मिये किमने मिये किमने पाईए मिये किमने पाईए मिये किम जाईए पिये किमने अज़ heck ह Taiwanese! कर शत कर दो, रो था। कर शत कर दो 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 दो! कर दो, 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 क जोड़ो जोड़ो बैंट चोड़ो जोड़ो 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 आप अब फासकर पाउट लोगों को जलाने वाला चलाद है ना तू कि अब सिर्फ एक जान चाहिए इसे जला कर भाग जा नहीं गज़नी 15 साल का रिष्टा गज़नी विश्वास क्या ए लोकना तू इसे जला कर भाग जा मिष् Cris कि भाई नहीं बाई। अपर नहें बाई समषी हमाना आप्ट कर देखरेл resonated भाई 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 honest . भाई भाई Зथार नहीं 15 और पनेक यह साथ हो भाई ज्झार भाई जी सबस्प्राइब लिए इस बदो काई हो आप पॉलन पूरे अंज भाई कर दो कर दो आज के बाद एक कदम भी आगे बढ़ाने की ज़रूरत नहीं इंटेलिजेंट रुबोट ट्यार हो रही है किसी भी वक्त जीम की टेबल पर आ सकती है उसके बाद रियक्शन बहुत भयानक होगा गजनी को लिया बोला तो हाल कर आगए तुम मेरे खेल को मैंने ही रहे चाहिए यही सब लोग देश में समझ रहे हैं मेरी इज़त निकाल दी बैंडरा में दो वड़ी बीच पर दो जले हुए शब बिना मतलब गलत केस लगाकर तीस लोगों को अरेस्ट पुलिस टेशन को जला दिया है ना बड़े तर्म कान समझते हो ना यूनिफॉर्म निकाल कर देख लो मुझे 24 गंटे की मौलत दीर जिये उस बीच में मैं उसे खतम कर दूँगा इतने बड़े गुंडे समझ रहे हो क्या सारी गलतियां ओशियारी से सारे सबूत छोड़े बिना मार रहा है ना अब यह जंग नहीं रुकेगी अब मैं किसी के बारे में कुछ भी नहीं सोचूँगा मैं उस कमीने को किसी भी हालत में जिन्दा नहीं छोलूँगा बोलो काजल काजल बात करो मैं जल्द ही तुमसे मिलना चाहती हूँ पता है भी तुम काओ कलकत्ता पार करके बांगलादीश जा रही हूँ मैं तुमें देखना चाहती हूँ मुझे कुछ हो जाएगा जिन्दगी में मिल पाऊगिया नहीं यह सोच कर डर रही हो ना तो डरो मत मैं तुमें जरूर मिलना अभी अभी एक खबर मिलने है गजनी ने थोड़ी देर पहले एक सेल फून पर कॉंटेक किया था वो फून उडिसा साय था अब थोड़ी देर में कलकत्ता की बांडरी पार कर जाएगा अब बंगलादेश के निट्वर का सिंगनल देर गजनी ने बात किया हूँ करेक्ट इस एरिया में न्यू बंबई के सिंगनल बतल रहे हैं इसी जंगल में वो कहीं छिपा होगा एई भाउचा दक्का भाई पांचा बड़ा का मधू सबको ढूड़ने के लिए बोल देना मैं भी उतर रहा हूं मैदान में कि अधर आज आज़ने के अधर का पता चल गया है चलो रहे ज़्दी चलो कि अधर कि अधर को पोलीज ने पकड़ लिया है अब तुम्हें दूनते हुए एस्पी यहां आ रहा है पता है मैं उसे संभाल लूँगा तुम लोग जाए यहां से क्या गजी क्या बात कर रहे हैं तुम लोग जाओ सर कुछ और फोर्स की जरूत है क्या नो सिर्फ पांच मिंट का जंगल हो रहा है ज्यादा फोर्स ले जाएंगे तो अलर्ट हो जाएगा और भाग जाएगा इतना ही नहीं हम उसे जिंदा नहीं पकड़ने वाले खतम करने वाले हैं सेलफोन सालेज पर रखना दोनों इस त दो जूब दो जाएगे पुश्योतम कालिदास नाहीं पर आओ एजीजा कालिदास खाली हो गया एज घापार तू कर दो कर दो जा है! हाँ!!! जी जा पुर्शोत्तम भी खलास हो गया कहा परा तू व हुआ उ Quand पराउ palette पराउ परांट करा पराउ भार है इले गात कोपणी उळा दूंगा आद उपरकार हाइएएएएएएएएएएए तुचग़ग़ग़ग़ग़ग़ अजय! राइब बचकग़ग़ग़ग़ कि क्ये रहे खर्माद पां नवी बंबई के जंगल में गजनी को मैंने बंदी बनाया हुआ है जल्दी से आ जाओ मैं वही पर आ रहा हूं उसे जाने मत देना कि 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 अधर आइज अधर टॉब कि कृई आओम पटुझ कि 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 कु कि का जाओम वहा हूंड । तर प्टी dit हुआ है कि ऊंगल त विहाण हुआ हुआ हम खां जाओो न हुआ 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 हूआ है करल दिखल Сам जैनि क्रें देर और डो जी जानेत Mittal ते डर्माटम सवे करको जुद पांос जिभर पांहे रोल कि बेड़fir ए न इक तूरुक है दला या जिक या अइन डाल पांहे इन जानि सब कि खिख़ा जो जुद तेरे पापों का हिसाब नहीं है और तेरे जलाए हुए लोगों का हिसाब भी नहीं है क्योंकि उन्हें तुम से ज्यादा मैंने डराया आओ… आओ… और फुमोर ए例えばいきます Haa! हुष! हए! हुष! भुष्ड! हुष! हàiट! हुष! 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 हुआ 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 हुआ! क्या सोचते हैं तुझे इतनी आसानी से मर जाने दूंगा मैं चाहता तो कपका जहर देकर तुझे बार सकता था मैं लेकिन जीना मुश्किल है और तड़ तड़ कर जीना तो और भी मुश्किल होता है कि जब यह गुना हों को मरते समय इतना तड़बना पड़ता है तो इतने गुनाय करने के बाद क्यूं नहीं तड़बेगा तुझे तेरे जैसे मेरे जैसे गुन्डा गर्दी करने वाले सारे लोगों को समझ में आना चाहिए तुम आपने आपको शहर का बहुत बड़ा एक गुन्डा समझते थे ना मटा हुआ पोस्टर बना दूँगा तुझे किसी को मूर दिखाने लायक नहीं छोड़ूगा अपमान से तुम घर से न निकले निकले तो लोग सुपर थूके और उस अपमान से अगर तुमना चाहिए तो तुम भर भी नहीं पाएगा ऐसा बना दूगा में तुझे 45 साल के गुंडे से कौन शादी करेगा पैसे के लिए अंसान का खून पीने वाले अगर तु जीना भी चाहिए तो साइन के बेना अंगुठा लगा बेना खाने के लिए हाथ नहीं खिलाने वाला कोई नहीं तलब तलब के मरेगा तुम कि आज के बाद न तुखा पाएगा न पिछवाला धो पाएगा और न भीक मांग पाएगा और देख रहा है मुझे क्या करूंगा ये सुत्र है जान लूगा तो जान जाने तक दर्ध होगा अब पाहज बना दूगा तो मर्दे तम तक दर्भेगा आज नहीं गज़ नहीं अब समझ में आया मैं दिल्ली जा रहा हूँ तुम लोग भी कहीं चले जाओ हम यहां रहेंगे तो पुरानी दुश्मनी निकालने के लिए फिर से गलत रास्ते पर चल पड़ेंगे यह सोचना गलत है कि लोग हमें देखकर डरें इमांदानी से रहूँगा तो शांती से जिऊँगा चलता हूँ गजनी ए बसना यार रवी चलता हूँ दीदी जा रहा हूँ यह लो सुनो पहले आप मुझे यह बताईए कि हम जाका रहे हैं हम दिली नहीं जा रहे हैं पूना जा रहे हैं आज के बाद मैं कहा रहता हूँ यह किसी को पता नहीं होगा तुम्हारे साथ हमेशा रहूँगा काता न इसलिए कि हुआ हूँ जा रग मैं हैं हुआ हूँ मुआ इसलिए